नमस्कार, रियल लाइफ रेसिपी में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ओट्स का हेल्दी नाश्ता लेकर के आई हूँ। साथ में हम बनाएंगे वेजीटेबल रायता। सुबह के नाश्ते में आप इस रायते और ओट्स की रोटी को ले सकते हैं। ओट्स हमें वेट लॉस करने में बहुत मदद करता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप ओट्स। इसे हम मिक्सी जार में डालकर बारीक पीस लेंगे। इसे मैंने पीस लिया है। ओट्स आप कोई भी ले सकते हैं। अब हम इस आटे को गूँधेंगे नहीं, बल्कि इसे हम घोल करके इसका रोटी बनाएंगे। आवश्यकता के अनुसार हम इसमें पानी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम पहले इसका घोल तैयार करेंगे। हमें इसे पतला नहीं घोलना है, अभी हम इसका गाढ़ा ही घोल तैयार करेंगे। ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे। इसे घोलने में मुझे आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लगा है। इसमें जो लम्स है उसे हम तोड़ते हुए अच्छे से घोल लेंगे। अब हम इसे ढक्कन लगाकर पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। ये रेस्ट कर रहा है, चलिए रायता बना लेते हैं। रायता बनाने के लिए मैंने लिया है आधा कप दही। दही को मैंने फेंट करके ले लिया है। आधा खीरा का छिलका उतार कर बारीक काट के लिया है। एक गाजर लिया है, एक टमाटर, एक प्याज मैंने काट करके लिया है, एक हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया इसे बारीक काट के लिया है। सारी चीज़ों को अभी साइड में रखेंगे। अभी हम दही में डालेंगे एक चौथाई कप पानी, क्योंकि दही थोड़ा गाढ़ा है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही को आप अच्छे से फेंट करके ले, उसमें लम्स नहीं होने चाहिए। दही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें सब्जियों को ऐड करेंगे। जो भी सब्जी हमने लिया है उसे बारी बारी से हम दही के अंदर डालते जाएंगे। ये रायता आपको जब मर्जी हो तब बना के खा सकते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाता है ये। गर्मी के सीज़न में रायता हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हेल्दी होने के साथ साथ ये रायता आपको बहुत टेस्टी भी लगेगा और आपको ज़रूर पसंद आएगा। आप अपने पसंद से इसमें चुकंदर, ककड़ी या जो हम सैलेड के रूप में सब्जी खाते हैं वो डाल सकते हैं। आप इस रायता को मिनटों में बिना गैस जलाए बना सकते हैं। सब्जियों को डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे पूरी पराठा रोटी के साथ खा सकते हैं। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। चलिए अब इसे चटपटा बनाने के लिए कुछ मसाले भी ऐड कर लेते हैं। हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें डालेंगे चाट मसाला, एक छोटा चम्मच काला नमक, सफ़ेद नमक हम इसमें स्वाद के अनुसार डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। मसालों को हम रायता में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। रायता हमारा बनकर के तैयार हो गया है। चलिए अब इसे गार्निश कर लेते हैं। इसमें डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, एक चुटकी भुना हुआ जीरा पाउडर और एक चुटकी लाल मिर्च का पाउडर। तो रायता बनकर तैयार है। अब रोटी के लिए जो घोल हमने तैयार किया था वो भी सेट हो गया है। ये देखिए, ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तवा को अच्छे से गर्म करेंगे, उस पर डालेंगे तेल। किसी टिश्यू पेपर या फिर सूती कपड़े से इसे पोंछ कर चिकना कर लेंगे। अब हम इस पर बैटर को डालेंगे और चम्मच की सहायता से हम इसे चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे।
हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। एक रोटी को बनने में लगभग दो मिनट का समय लग सकता है। अब ये ऊपर से थोड़ा डार्क हो गया है तो हम इसे पलट लेंगे। इसे हम थोड़ा सावधानी से पलटेंगे, नहीं तो ये टूट सकता है। इसे पकने में थोड़ा टाइम लगता है, मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पकाना है। इसे हम अच्छी तरह से दोनों तरफ से पलट पलट कर सेक लेंगे। ओट्स की रोटी हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हेल्दी होने के साथ साथ ओट्स की रोटी टेस्टी भी होता है। ओट्स हमारे वेट लॉस में तो मदद करता ही है, साथ ही ये हमारे स्किन के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये हमारे कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल में रखता है और अगर आपको कब्ज़ की समस्या है तो भी ये आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। रोटी को मैंने सेक लिया है। अब दूसरी रोटी को भी हम सेक करके तैयार करेंगे। सेम प्रोसेस से तेल डालेंगे, फिर हम उस पर बैटर को डालेंगे और इसे भी हम चम्मच की सहायता से फैला लेंगे। इस रोटी को भी हम मीडियम फ्लेम पे ही बना करके तैयार करेंगे। ये ऊपर से डार्क होने लगा है। अब हम इसे पलट लेंगे और दोनों तरफ से इसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। एक बार आप इस रोटी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगा। अब हम दोबारा से पलट कर इसे सेक लेंगे। अच्छे से हम इसे प्रेस करते हुए सेकेंगे। दूसरा रोटी भी बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए, बनकर तैयार हो गया हेल्दी टेस्टी ओट्स की रोटी और वेजीटेबल रायता। आपको जब मर्जी हो तब आप इसे बनाकर खा सकते हैं। सुबह के नाश्ते में ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट्स करें और एक बार इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।